हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाएंगे टमाटर के पराठे। तो मैंने तीन टमाटर लिए हुए हैं, एक हरी मिर्ची। इसको एक जार में डाल लेंगे कट करके। तो इसको बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेंगे। मिर्च भी डालती हूँ। इसको हल्का थोड़ा ग्राइंड करेंगे। तो मैंने हल्का ग्राइंड किया हुआ है, बारीक नहीं किएंगे इसको। तो मैंने एक बाउल लिया हुआ है। पराठा बनाने के लिए लाल टमाटर लें, देसी टमाटर नहीं लें। तो मैंने एक बाउल आटे का लिया हुआ है और आटे की ज़रूरत पड़ेगी तो और आटा बाद में लेंगे। आधी छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच अजवाइन, आधी चम्मच गरम मसाला। तो सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। मैंने इसमें पानी नहीं डाला है, मैंने आटा लगा के तैयार कर लिया है। मैंने इसमें पानी नहीं डाला, टमाटर से ही गूँथा है। तो मैंने आटा ले लिया है, इसकी लोई बनाएंगे और सूखा आटा लगाएंगे। इसको बेल लेंगे, हल्के हाथ से बेलें। तो ये बेल के तैयार हो चुका है, बनाना शुरू करेंगे। तो वह हमारा गर्म हो चुका है, पराठे को डाल देते हैं, दूसरी साइड पलट देते हैं। पराठे को दूसरी साइड पलट देते हैं। इस साइड घी लगाएंगे और दूसरी साइड और लगाएंगे। पराठे को दूसरी साइड और पलट देते हैं। पराठा हमारा सिक के तैयार हो चुका है। तो इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और दूसरे पराठे को डाल देते हैं। पराठे को दूसरी साइड पलट देते हैं। पराठे को दूसरी साइड पलट देते हैं। तो इस साइड घी लगाएंगे।
और दूसरी साइड और लगाएंगे। सभी पराठे इस तरह ही सेक लेंगे। पराठा हमारा अच्छे से सेक चुका है दोनों साइड से। इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। मैंने सभी पराठे बना के तैयार कर लिए। या दही के साथ या अचार के साथ एंजॉय कर सकते हो। ये पराठे आप घर पे ज़रूर ट्राई करें एक बार बना के। कैसे बनते हैं मेरे को कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल पर नए आए हुए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।